Welcome back to middle education. लीजिए स्टूडेंट्स, अब आपके सामने कक्षा नौवीं के संस्कृत का एक ऐसा मॉडल क्वेश्चन पेपर लेकर के आ चुका हूं जहां से बहुत सारे क्वेश्चंस हूबहू सेम टू सेम देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि Middle Education केवल और केवल आपके सामने most IMP questions and model question paper present कराता है, जहां से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आते भी हैं। इसी सिलसिले में एक मॉडल प्रश्न पत्र मैंने पहले ही अपलोड कर दिया था, उसके बाद कुछ मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस प्रोवाइड कराया गया था एंड फाइनली अब दूसरा मॉडल क्वेश्चन पेपर आ चुका है। सिंपल सा आपको करना क्या है, इस वीडियो को एंड तक देखना है, जितने भी क्वेश्चन है अच्छे से प्रिपेयर करना है, डेफिनेटली एग्जाम में अच्छा स्कोर देखने को मिलेगा। जो नीचे मॉडल पेपर है जिसका प्रिंट है उसे आप सेट नंबर ए कह सकते हैं एंड इसे सेट नंबर बी के नाम से जाना जा सकता है। देखिए स्टूडेंट्स, 75 नंबर का पेपर रहेगा एंड संस्कृत में क्वेश्चंस कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। मैं इतना ही बोलूंगा, अगर अभी तक आपने मेरे मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस के वीडियो को नहीं देखा तो प्लीज जाइए जाकर के देखिए। मैंने मात्र 20 प्रश्न उपलब्ध कराया है और गारंटी के साथ कहता हूं कि आपके स्कूल में वहां से क्वेश्चन देखने को मिलेगा। एंड अगेन इस मॉडल क्वेश्चन पेपर को अच्छे से पढ़ना है, जितने भी क्वेश्चंस हैं अच्छे से समझना है, एग्जाम में अच्छा स्कोर रहने वाला है। निर्देश में कहता है सर्वा प्रश्ना अनिवार्य सन्ति, सभी प्रश्न को हल करना अनिवार्य है। प्रश्न नाम सम्मुखे निर्धारित अंक प्रदत्ता, कौन सा प्रश्न कितने नंबर का है उसके सम्मुख दिया गया है। प्रश्न नाम उत्तराणि संस्कृत भाषा देयंती, प्रश्न का उत्तर आपको संस्कृत भाषा में देना है। प्रश्न क्रमांक एक कह रहा है कि उचित विकल्प चित्तो लिखित, उचित विकल्प का चयन करके लिखिए। पहला नंबर कहता है सुपुत्रा पदे उपसर्ग अस्ति, जो सुपुत्र शब्द है उसमें उपसर्ग कौन है, तो उपसर्ग का परिभाषा होता है वे शब्द या शब्दांश जो शब्दों के पहले लगते हैं उसे उपसर्ग कहते हैं। तो सुपुत्र में आपका सु उपसर्ग हो जाएगा। ऐसे ही उपहार में कौन सा उपसर्ग है, उपहार में आपका उप हो जाएगा। नेक्स्ट कहता है अधोलिखितेषु षष्ठी विभक्ति वचनम अस्ति, इसमें से बताना है कि षष्ठी विभक्ति और वचन कौन सा है। तो षष्ठी विभक्ति ये आपका बालकायो हो जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर सा इज करेक्ट आंसर। नेक्स्ट कहते हैं जन, जनकेन इत्यस्मिन पदे वचनम अस्ति, जनकेन में कौन सा पद और वचन है, तो यहां पर सिंपल सा आपको लगाना है ऑप्शन नंबर सा हो, सॉरी ऑप्शन नंबर बा तृतीय हो जाएगा। नेक्स्ट कहते हैं युवाभ्यम इत्यस्मिन पदे वचनम अस्ति, जो युवाभ्यम शब्द है वो कौन सा पद और वचन है, तो यहां पर आपको लगाना है द्विवचन, अर्थात ऑप्शन नंबर सा इज करेक्ट आंसर। आगे देखते हैं, नेक्स्ट कहता है अधोलिखितेषु संज्ञा पदम नास्ति, इनमें से कौन सा संज्ञा पद नहीं है, तो यहां पर आपको पठ लगाना है, पठ एक धातु है बल्कि ये संज्ञा पद नहीं है। इस प्रकार से ये क्वेश्चंस पूरे कंप्लीट होते हैं।
आगे कहता है प्रश्न क्रमांक दो, रिक्त स्थान पूर्यत। इसमें हमारा पहला नंबर कहता है कि अंधकारा इत्यस्मिन विलोम पदम, जो अंधकार है इसका विलोम क्या होगा, तो यहाँ पर आपको प्रकाश लिखना है। नेक्स्ट कहता है कि आचार्य कम अनुशासिता, तो यहाँ पर इसका मैं इसके लिए खाली स्थान छोड़ रहा हूं, तो इसका आंसर स्वयं बताएंगे। स्वजना कुत्र प्रहारति, एंड इसका आंसर भी आपको स्वयं अटेंड करना है। तो इन जो चार प्रश्न है तो इसका आंसर आप स्वयं बताएंगे। ये आपके लिए एक टास्क है एंड मैं उम्मीद करता हूं आप इसका आंसर जरूर करेंगे। देखो अभी तक मैं एक प्रश्न का होमवर्क देता था, बहुत सारे स्टूडेंट्स नहीं करते थे, बहुत सारे अच्छे स्टूडेंट करते भी थे, जो भी चीज मैं बोलता था उसका आंसर अटेंड करते थे, फाइंड करते थे, फिर मुझे भेजते थे, सर इसका सही आंसर ये होगा, तो मुझे बहुत अच्छा लगता था। लेकिन कुछ गधे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि सही तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करते ही नहीं है, बिल्कुल ऐसे छोड़ देंगे। तो भाई साहब इसमें आपका लॉस होना है। अगर Middle_education आपको पढ़ा रहा है, कोई क्वेश्चन होमवर्क में दे रहा है, तो आप अपना शिक्षक मान करके और अच्छे से अटेंड जरूर किया करिए। चलिए जी आगे हम देखते हैं सही जोड़ी मिलाते हैं। युग मेलनम कुरत, यहाँ पर रामस्य कहता है तो रामस्य आपका षष्ठी विभक्ति एक वचन हो जाएगा। फला नाम, फला नाम आपका हो जाएगा सिंपल सा षष्ठी विभक्ति बहुवचन हो जाएगा, ठीक है, एक वचन में रामस्य, फला नाम में षष्ठी विभक्ति बहुवचन। लतायो, लतायो आपका हो जाएगा चतुर्थी विभक्ति एक वचन। यदि मैं कवो की बात करता हूं तो कवो हो जाएगा आपका सप्तमी विभक्ति एक वचन। भानुना आपका हो जाएगा तृतीय विभक्ति एक वचन एंड सुपुत्र में सु आपका उपसर्ग हो जाएगा। इस प्रकार से भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट कहता है एक वाक्य में उत्तर लिखना है। हमारा प्रश्न क्रमांक एक कह रहा है कि बालकः अधुना पठति इत्यस्मिन् पदे अव्ययं किम, इनमें से अव्यय कौन सा है, तो इसमें अव्यय हो जाएगा आपका अधुना। नेक्स्ट, धनम बिना जीवनम व्यथा भवति इत्यस्मिन् वाक्ये अव्यय पदम किम, तो इसका सही आंसर आपको व्यथा लिखना है। अथ रामायण कथा, कथा अभ्यंते इत्यस्मिन् वाक्ये अव्यय पदम किम, तो यहाँ पर आपको कथा लिखना है। नेक्स्ट कहता है दो अव्यय पदम लिखा, तो दो अव्यय पद आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे सनहि सनहि लिख दीजिए, ठीक है, और इसी से देख लो इसमें क्या है, वृथा था तो वृथा भी लिख सकती हैं। नेक्स्ट कहता है, कोहला, कोलाहलम माँ कुरह इत्यस्मिन् वाक्ये अव्यय पदम, तो इसमें माँ हो जाएगा। एंड गजा सनह सनह चलती, तो इसमें अव्यय पद आपका सनह सनह हो जाएगा। इस प्रकार से आपको सनह सनह लिखना है। आगे बढ़ते हैं, शुद्ध वाक्य समक्ष आ, अशुद्ध वाक्य समक्ष ना लिखत, मतलब जो सही है उसमें आम लिखना है, जो अशुद्ध है गलत है उसमें ना लिखना है। पहला नंबर कहता है कि नास्ति इत्यस्मिन् पदे व्यंजन संधि अस्ति, जो नास्ति है वो क्या व्यंजन संधि है, तो यहाँ पर नास्ति आपका व्यंजन संधि नहीं है तो ना कर देना है। दीर्घ संधि उदाहरण मनोहरा, मनोहर, मनोहर आपका दीर्घ संधि है तो बिल्कुल हाँ कर देना है, मतलब आम। सुरेशा यण संधि उदाहरण अस्ति, जो सुरेशा है वो यण संधि का एग्जाम्पल है तो ना कर देना है। सदैव आपका वृद्धि संधि का एग्जाम्पल है, बिल्कुल हाँ कर देना है। तत्धन बराबर तुल्लीन हो जाएगा तो ना करना है, तल्लीन हो जाएगा ये। और महाधन औषधि बराबर महौषधि बिल्कुल सत्य है तो आम हो जाएगा। इस प्रकार से आपका आमना भी कंप्लीट होता है।
आगे बढ़ते हैं, कवि वाणी की कथयति। इन सभी प्रश्न का आंसर मैं ऑलरेडी दे चुका हूं। अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो मैं दिखा देता हूं वीडियो कौन सा है, जिसमें मैंने 20 मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस को कवर किया था एंड यकीन मानिए वही पूरे के पूरे क्वेश्चंस इस क्वेश्चन में, इस पेपर में डाले गए हैं। देख लीजिए कवि वाणी की कथयति, ये देखो मैंने इस क्वेश्चन को टिक लिखा दिया था। नेक्स्ट कहता है निर्धनाय वृद्धाय दुहंति कीदृश आसीत, तो देखो ये, ये सेकंड वाला प्रश्न है, ठीक है। तो ये सभी क्वेश्चंस को मैंने कवर कर लिया। देखो निर्धनाय दुहंति मंजूषा कहानी अपश्यंती, ये देखो ये वाला प्रश्न है, ठीक। तो इन सभी क्वेश्चंस को मैंने अच्छे से कवर किया है, तो अगर आपने उसे नहीं देखा तो प्लीज जाइए जाकर के जरूर देखिएगा, ठीक है। एक एक प्रश्न का उत्तर दिया गया है, बाकायदे आपको समझाया गया है एक एक प्रश्न को। तो वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। तो प्रश्न क्रमांक 10 तक आपको वहीं से ही पढ़ना है, इस चीज को ध्यान रखना। तो प्लीज जाइए जाकर के देख लीजिए। आगे बढ़ते नेक्स्ट कहता है प्रश्न क्रमांक 11। ग्यारहवां नंबर कहता है आपका सूथल पदा, पदानधिकृत प्रश्नानि प्रश्न निर्माण कुरत। अब आपको प्रश्न का निर्माण करना है, ठीक है। पहले चटका स्वकर्मणे व्यग्र आशीत, फिर वाणिका गिरी गुहा गिरी गुहा वृक्षिलियम आच्छादितवान और तपोदत्ता कुटुंबी मित्र गहित अभवत, ये सब प्रश्न पूछा गया है। और स्टूडेंट सीधे हम जंप करते हैं इसके लिए अपने क्वेश्चन बैंक में, क्योंकि क्वेश्चन बैंक में टोटल दिया गया है। चटका वाला देखो ये दिया गया है, ठीक है, और तपोदत्ता वाला दिया गया है, ठीक। चटका तपोदत्ता, वाणिज्य वाला नहीं दिया गया है। मतलब ये श्योर है कि आपके बहुत सारे क्वेश्चन क्वेश्चन बैंक से आ रहे हैं एंड क्वेश्चन बैंक को मैंने अच्छे से पढ़ा रखा है, ठीक है। तो चटका वाला देख लेते हैं और तपोदत्त वाला। तो चटका वाला आठवें नंबर पे है, तपोदत्त वाला नौवें नंबर पे है। तो ये रहा आठवें नंबर का उत्तर, यहाँ पे कश्मीर हो जाएगा और तपोदत्ता वाला ये रहा, ठीक। तो आपका क्या कह रहा है बारहवां नंबर, अधोलिखितेन वाक्येन कह काम प्रति कथयति। अब कह और काम वाला बोला गया है, तो भो महाशय वाला एक प्रश्न दिया गया है, एक प्रश्न पुत्र के वाला और दूसरा दिया धन्यवाद वाला। तो पुत्र के और धन्यवाद वाला आपके क्वेश्चन बैंक में दिया गया है, देख सकते हैं तीसरा और चौथा। तो ये रहा भाई तीसरे नंबर का और चौथे नंबर का उत्तर। ये लिखना है, कहाँ में लिखना है, और काम प्रति में आपको तीसरा चौथा में क्या क्या लिखना है यहाँ पर लिखा गया है। तो प्लीज आप इसका फोटो क्लिक कर लीजिए। साइड करते हैं, तेरहवां नंबर कह रहा है कि वाच्य परिवर्तनम कुरत। अब आपको वाच्य में कन्वर्ट करना है। इसमें आगे बढ़िए, इसके पहले मैं आपसे यही बोलूंगा, अगर अभी तक आपने इस क्वेश्चन पेपर के PDF को डाउनलोड नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए जाकर के अपने इसी PDF को डाउनलोड कर लीजिए। देखिए पहला नंबर कहता है कि बाला पाठम पठति, कर्म वाच्य बनाना है, तो इसका हो जाएगा आपका सिंपल सा बालकेन पाठम पठति, ये चीज लिखना है। एंड सेकंड नंबर कहता है कि बालिका चित्रम दृश्य, दृश्यते, एक कृतवाच्य बनाना है, तो इसका हो जाएगा कि बालका चित्रम दृश्यति, ठीक, ये आपका कंप्लीट होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक चौदह कहता है कि प्रश्न पत्रे समागत, समागत श्लोक विहाय स्वपाठ्य पुस्तकात् श्लोक मेकम एकम लिखत, मतलब आपको अपने पाठ्य पुस्तक से एक श्लोक लिखना है। मैं आपसे पहले ही बोल रखा था कि आपको दो श्लोक प्रिपेयर करना है, एक एग्जाम में लिखने को, एक एग्जाम में देखने को मिलेगा। एंड ये रहा भाई साहब आपके सामने पहला वाला श्लोक, एंड ये रहा आपके सामने दूसरा वाला श्लोक, ये रहा तीसरा, ये रहा चौथा, ये रहा पांचवा। यहाँ पर पांच दिया गया है। मैं तो कहता हूँ दो प्रिपेयर करना है तो दो, दो तो आप प्रिपेयर कर ही सकते हैं, क्योंकि लिखना एक है लेकिन अगर एक भूल जाएंगे तो आपका काम बहुत अच्छा करेगा। इसलिए इस बात को ध्यान रखिएगा, दो प्रिपेयर कर लेना। लेकिन एक चीज और ध्यान रखना, आप वही श्लोक लिखना जो आपके इस प्रश्न पत्र में नहीं आया है। ओके स्टूडेंट्स, हमारा पंद्रह नंबर कहता है अधोलिखित वाक्य शुद्ध कुरत, मतलब ये जो वाक्य लिखा है इसको सही करना है। यहाँ पर पहला है, पहला नंबर लिखा है गुरु नमः, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका गुरुवे नमः। एंड सेकंड नंबर कहता है रामः गृहम गच्छति, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका रामः गृहम गच्छति, गच्छन्ति। एंड थर्ड नंबर छात्रा पाठम पठति, तो छात्रम पाठम पठन्ति। बस इतना लिख के कंप्लीट करना है। नेक्स्ट हमारा सोलह नंबर कह रहा है प्रदत्त शब्द रिक्त स्थान, रिक्त स्थान पूरित कुरत, मतलब अब आपको रिक्त स्थान भरना है। पहला नंबर कहता है मना डैश डैश भवती, तो यहाँ पर हो जाएगा अन्नमयम। सेकंड नंबर कहता है नद्धा डैश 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 निसरंती, तो यहाँ पर आपको सिंपल सा लिख देना है। नेक्स्ट पर्वतात। नेक्स्ट आपको कहता है तुला डैश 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 आसीत, तो यहाँ पर लौह घटता हो जाएगा। एंड चौथा नंबर कहता है कि जटायु डैश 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 वाम बाहु दशते, तो यहाँ पर सिंपल सा अब आपको तुंडेन कर देना है। इस प्रकार से ये भी कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं, सत्तर नंबर कहता है अधोलिखितानि वाक्यनि घटनाक्रमानुसार योजते, मतलब ये जो वाक्य है इसे घटनाक्रम के अनुसार जमाना है। एंड मैं चाहता हूँ इसका आंसर आप स्वयं दें, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर करिएगा। आगे बढ़ते हैं, अठारह नंबर कहता है अधोलिखितेषु गद्यांश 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 मेकस्य प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषा लिखत। अब जो गद्यांश पूछा है इसके प्रश्न का उत्तर संस्कृत भाषा में लिखना है, तो ध्यान से देखिएगा। थोड़ी मैं इसे जूम करता हूं ताकि प्रॉपर वे में आपका नजर आपके स्क्रीन पर रहे एंड एक एक प्रश्न के उत्तर को अच्छे से देख पाए। वन सेकंड जरा इसे मैं क्लियर कर देता हूं। सो ये रहा स्टूडेंट्स, यहाँ पर कहता है कि स्वर्ण काकस्य रहस्य का ज्ञानवती, तो यहाँ पर आपको लिखना है ईर्षस्य सा तस्य स्वर्ण काकस्य रहस्य ज्ञानवती। नेक्स्ट कहता है कि भो नीच काका इति का प्रवचते, तो ये रहा आपका, यहाँ से स्टार्ट करना है एंड प्रवचते भो नीच काका यहाँ तक लिख कंप्लीट करना है। नेक्स्ट कहता है तया स्वसुत्ता कथा नियुक्ता, तो इसका आंसर सूर्य तापे से स्टार्ट करके एंड नियुक्ता तक लिख के कंप्लीट करना है। आगे देख लेते हैं, अथवा में एक और प्रश्न है, तो ये मैं आपके लिए दे रहा हूं, आप इसे अटेंड करना क्योंकि हमें तो एग्जाम में एक ही अटेंड करना है। नेक्स्ट कहता है अधोलिखित पद्यांश पठित्वा प्रश्न उत्तराणि संस्कृत भाषा लिखत। अब इस पद्यांश का उत्तर संस्कृत भाषा में देना है। यहाँ पर कहते कहते गुड़ेषु गुणेषु प्रयत्नः कदा कदा कर्तव्य, तो आपको सिंपल सा गुण गुणे गुणवे ही कर्तव्य, बस इतना लिखना है। नेक्स्ट कहता है केषु प्रयत्नः कर्तव्य, तो सिंपल सा आपको यहाँ पर क्या लिखना है, गुणेषु, गुणेषु प्रयत्नः कर्तव्य, ठीक है। नेक्स्ट कहता है आपका गुणयुक्त दरिद्र कीदृशी भावी, कीदृशी भवति, तो गुणयुक्त दरिद्रो ये वाला पूरा लाइन लिख देना है, ठीक है। नीचे वाला पूरा लाइन आप लिख देंगे यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अथवा कहता है कि प्रिय वाक्य प्रदेन वाला पूछा है, तो वक्तव्यम इति पदे का प्रत्यय, तो वक्तव्यम में तव्यम प्रत्यय हो जाएगा। नेक्स्ट कहता है सर्वजंतवा केन, केन तुष्यन्ति, तो यहाँ पर आपको लिखना है प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्व तुष्यन्ति जंतवः। कुद्र दरिद्रता न भवति, तो यहाँ पर सिंपल सा आपको लिखना है कि तस्मात् तथैव वक्तव्यम वचने च दरिद्रता, बस इतना लिख के कंप्लीट करेंगे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न क्रमांक 20 कहता है अधोलिखित नाट्य, अधोलिखित नाट्यसम पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषा लिखत। अब नाटक का प्रश्न का उत्तर आपको संस्कृत भाषा में देना है। चंदन वाला यहाँ पर लिखा गया है, तो हम प्रश्न देखते हैं। मल्लिका कुत्र गाता आसीत, ये प्रश्न पूछा गया है, तो इसका आंसर लिखेगा मल्लिका तू धर्म यात्रा गाता, बस इतना लिख के कंप्लीट करेंगे। सर्वमपि कः परिपाल एक परिपालयन्ति, ये बोला गया है, तो इसका आंसर लिखेंगे कि सर्वमपि परिपालयन्ति शिवस्ते संतु, संतु पद्धना, बस इतना लिख के कंप्लीट करना है। नेक्स्ट कहता है चंदना नदिन्यः समीपम कथा गच्छेत्, तो इसका आंसर साखवी से लेकर के एंड चा भव तक लिख के कंप्लीट करना है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इसके अथवा में एक और दिया गया है, तो इसका भी आंसर आप आसानी से फाइंड कर सकते हैं। जैसे पहला नंबर कहता है मल्लिका यात्रा कीदृशी जाता, तो ये रहा पहला लाइन आपको लिखना है। नेक्स्ट नंबर कहता है कि कस्य गृहे महोत्सव करिष्यन्ति, तो अब देखो महोत्सव वर्ड कहाँ पे लिखा, ये रहा, तो ये ग्राम, ग्राम प्रमुखस्य गृहे, गृहे मासन्ते महोत्सव भविष्यन्ति, ये लिखना है। और तत्र कति, कति सेट, सेट कामिता दत्तवान अस्ति, तो यहाँ पर आपको सिंपल सा क्या लिखना है, ये रहा, ये आपको लिख देना है, ठीक है, यहाँ तक अस्ति तक। चलिए इस प्रकार से भी कंप्लीट होता है। आगे देखते हैं हमारा इक्कीसवां नंबर क्या कहता है। फिर से एक अपठित गद्यांश दिया है और इसके प्रश्न का उत्तर देना है। जैसे लिखा है कुत्र, कुत्र जना सुखम इच्छन्ति, तो यहाँ पर संसारे जना सुखम इच्छन्ति। नेक्स्ट कहता है काभ्याम प्राप्त, काभ्यान प्राप्तम धनम विनाशकारम भवति, तो यहाँ पर आपको सिंपल सा क्या लिखना है, एंड काभ्यम प्राप्तम धनम, तो ये रहा आपको, ये यहाँ से लेकर के एंड सुखे सेते तक लिखना है। नेक्स्ट कहता है वस्तुतः कुत्र सुखम वर्तते, वस्तुतः कुत्र सुखम वर्तते, ठीक है, तो ये रहा आपके सामने, यहाँ से चैर्येण कपटेन च प्राप्त धनम विनाशकारम भवति, सॉरी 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 ये वाला यदा धनम फलति तथैव सुख प्राप्तोति, ये लिख के कंप्लीट करना है। एंड अंतिम वाला कहता है कथा धनोपार्जन आवश्यक भवति, ठीक है, तो ये रहा धनोपार्जन सुखी भवति, बस इतना लिख के कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट कहता है बाईसवां नंबर कि बाईसवां नंबर में सिंपल सा बोला गया है कि तीन दिन के लिए अवकाश के लिए आवेदन पत्र लिखना है एंड मित्र को बधाई पत्र देना है, ये चीज बोला गया है, ठीक है। तो इनका आंसर मैं दिखा देता हूँ।
तो ये रहा आपके सामने अवकाश के लिए आवेदन पत्र, तो प्लीज आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये रहा, ठीक, ये पूरा पूरा आपको ध्यान से लिख के आना है एंड आपके एग्जाम में यही देखने को मिले, चाहे कोई भी सेट हो। आगे बढ़ते हैं तेईसवां नंबर। तेईसवां नंबर कहता है संस्कृत भाषा के ऊपर निबंध लिखना है। तो ये रहा भाई साहब आपके सामने संस्कृत भाषा के ऊपर निबंध, ठीक, ये एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। एंड ये बोला गया ना संस्कृत भाषा के ऊपर निबंध। नेक्स्ट कहता है कि छात्र जीवनम के बारे में, तो छात्र जीवनम और क्या बोला है, पर्यावरण, तो ये रहा पर्यावरण के बारे में, इसका देख लो, ठीक है। और क्या कहता है परोपकार के बारे में, तो ये रहा परोपकार के बारे में, तो आप इसका भी फोटो खींच लो, ठीक। एक और छात्र जीवनम है ना, तो छात्र जीवनम मतलब अनुशासन, ये रहा, तो आप इसका भी फोटो क्लिक कर लीजिए। इस प्रकार से पूरे पूरे क्वेश्चंस कंप्लीट कर दिया हूँ। Part number first and second दो पार्टों में पूरा पूरा कंप्लीट कर दिया गया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो को एंड करता है, एग्जाम के लिए ऑल the best. खुश रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। इसी प्रश्न के, इसी प्रश्न पत्र का पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Okay, bye bye.